Hello friends, this is Dr. Ranjeet Singh. दोस्तों, ये जो कवर पेज आप देख रहे हैं ये GIC LECTURER ENGLISH subject में MEN EXAM के लिए है और आप जानते हैं ये एग्ज़ाम 19 दिसंबर 2021 को है यूपीपीएससी के कैलेंडर के अनुसार। दोस्तों, इस MEN EXAM के लिए इंग्लिश सब्जेक्ट की कोई भी बुक एज सच मार्केट में AVAILABLE नहीं थी। तो पिछले कुछ दिनों से मैं लगातार एलटी की बुक पूरी करने के बाद मैं जीआईसी मेंस की बुक में लगा हुआ था कि आपको पढ़ने के लिए एक अच्छा मटेरियल मिले, क्योंकि अब ये एमसीक्यू बेस्ड नहीं है, ये डिस्क्रिप्टिव है और इसमें तीन तरीके के आंसर्स का समावेश है। उन आंसर्स में आप जानते हैं कि तीन तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे सब्जेक्ट में। आ, खंड आ के अंतर्गत 5 क्वेश्चंस होंगे और उनकी जो वर्ड लिमिट होगी हर क्वेश्चन की आंसर देने की वो 250 शब्दों की होगी। एक क्वेश्चन का आंसर आपको 250 शब्दों में देना है और 25 मार्क्स का हर क्वेश्चन होगा। इस तरह से 125 मार्क्स के ये 5 क्वेश्चन होंगे। फिर एक खंड बा होगा, नेक्स्ट सेक्शन होगा सेक्शन बी। सेक्शन बी में 5 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे और हर क्वेश्चन का आंसर आपको 150 वर्ड्स में लिखना और एक क्वेश्चन के मार्क्स जो हैं वो 15 होंगे। इस तरह से 75 मार्क्स का ये सेक्शन होगा। 125 मार्क्स का फर्स्ट सेक्शन था सेक्शन ए, 75 का सेक्शन बी है, अर्थात ये 200 मार्क्स का दो सेक्शन हो गए। अब सेक्शन सी होगा जिसमें आपको वेरी शॉर्ट आंसर्स लिखने हैं क्वेश्चंस के और वो शॉर्ट आंसर्स आपको वेरी शॉर्ट आंसर्स 50 वर्ड्स में लिखना है और ऐसे आपको 10 क्वेश्चन मिलेंगे और सभी क्वेश्चंस 10-10 मार्क्स के होंगे, अर्थात 100 मार्क्स का ये सेक्शन रहेगा। तो कुल तीनों सेक्शन मिलाकर 300 मार्क्स के रहेंगे जीआईसी मेंस में। दोस्तों, अच्छे से ध्यान दीजिए कि जीआईसी मेंस में आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि दो पेपर होने वाले हैं। पेपर 1 जो कि सबके लिए कॉमन होगा और पेपर 2 जो कि सब्जेक्ट से संबंधित होगा। पेपर 1 100 मार्क्स का होगा और पेपर 2 300 मार्क्स का होगा जो आपके सब्जेक्ट का होगा। पेपर 1 में हिंदी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जिसका सिलेबस यहाँ दिया गया है और उसी के सेक्शन बी में जो हिंदी का पेपर होगा उसमें एक एसे लिखना होगा आपको जो 1000 वर्ड्स में लिखना है।
और दूसरा पेपर जो होगा आपको वो सब्जेक्टिव होगा। दोस्तों, पहले नेट का एग्ज़ाम भी ऐसे ही होता था। उसमें जो बुकलेट मिलती थी उसमें 30-40 पेजेस होते थे और हर क्वेश्चन के बाद स्पेस छूटा हुआ होता था, लाइंस बनी होती थी, उसी स्पेस में आपको उस क्वेश्चन का आंसर लिखना होता था। और मुझे लग रहा है इस बार आपको GIC LECTURER के MENS EXAM में ऐसी ही बुकलेट मिलने वाली है जिसमें क्वेश्चन लिखा होगा और क्वेश्चन के बाद स्पेस छूटा हुआ होगा। उस स्पेस में ही आपको बढ़िया नीट एंड क्लीन हैंडराइटिंग में आपको आंसर लिखना है। तो आपको पहले से पता होता है कि इतना स्पेस हमारे पास है और इतने स्पेस में ही लिखना है, इतने स्पेस में ही 250 वर्ड्स में लिखना है, इतने स्पेस में 150 वर्ड्स में लिखना है। सबके लिए अलग-अलग स्पेस होता है। जितने मार्क्स का क्वेश्चन होता है उतना ही ज़्यादा या कम स्पेस होता है। तो दोस्तों, ऐसे पेपर की तैयारी करने के लिए आपको ऑथेंटिक मैटर की ज़रूरत थी, उसी तरीके के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने की ज़रूरत थी। तो दोस्तों, जितना सिलेबस में 25 राइटर्स हैं आपके, उसी आधार पर मैंने ये बुक बनाई है और हर राइटर पर तीनों तरीके के क्वेश्चंस देने की मैंने कोशिश की है। लेकिन दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि हर राइटर पर एक से ज़्यादा क्वेश्चन आपको वहाँ नहीं मिलने वाला है। शायद ही कभी ऐसा हो कि एक राइटर पर दो क्वेश्चन पूछ लिए जाए, वरना आप उम्मीद करके चल सकते हैं कि एक या दो क्वेश्चन ही हर राइटर पर होगा। तो दोस्तों, आपको सारे क्वेश्चंस पढ़ के एक निचोड़ बना लेना है कि जब पेपर में राइटर से संबंधित क्वेश्चन आएगा तो शुरू के इंट्रोडक्शन में ये दो तीन लाइन लिखनी है, क्योंकि मैं अगर करता तो मैंने शुरू के एक दो क्वेश्चन में बढ़िया इंट्रोडक्शन लिख दिया, बाद के आंसर्स में हमने उस दो तीन लाइन्स को मिस किया, बाकी चीज़ें इंपॉर्टेंट लिखी, क्योंकि आप उन दो तीन लाइन्स को वहाँ से उठा लेंगे पहले क्वेश्चन के आंसर में से। तो दोस्तों, आप अपना एकदम मूड सेट कर लें कि वर्ड्सवर्थ पे आएगा तो मुझे बिगिनिंग यहाँ से करनी है, ये दो लाइन्स स्टार्टिंग में लिखनी है। शेक्सपियर पर अगर क्वेश्चन आता है तो मुझे दो लाइन्स यहाँ से उठानी है, ये लिखनी है। साथ ही में दोस्तों, मैंने कोशिश की है कि ये जो सेकंड सेक्शन है जिसमें literary terms, movement, forms, literary criticism, ये सब हर राइटर पर जो लिटरेरी क्रिटिसिज्म में थे, चाहे वो एरिस्टोटल हैं, जॉन ड्राइडन हैं, डॉक्टर जॉनसन हैं, एस टी कॉलरिज हैं, विलियम बर्ट्स हैं, बर्थ हैं, मैथ्यू अर्नोल्ड हैं, टी एस एलियट, इन सब पर इनका जो लिटरेरी क्रिटिसिज्म है, सब पर तीनों तरीके के short answer type questions, long answer type question, सब कुछ देने की कोशिश की है इस बुक में। सारे स्टेंजा फॉर्म्स पर और जितने मूवमेंट्स हैं ये Renaissance, reformation, metaphysical poetry, classicism, romanticism, pre Raphaelite और मॉडर्न लिटरेचर से संबंधित जितने भी हैं वो सारे मैंने इस बुक में दिए हैं और सभी की वही तीनों क्वेश्चन का जो फॉर्मेट है उसे फॉलो करते हुए मैंने लिखा है। दोस्तों, विशेषता एक बुक की ये भी है कि मैंने हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के मेजर ट्रेंड्स को लेते हुए, मेजर क्वेश्चंस को लेते हुए लगभग 50 या 60 पेजेस में इसे कवर करने की कोशिश की है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से।
कि हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर पर जो short answer type questions, long answer type questions हैं वो लगभग लगभग 40 पेजेस में हैं, आप 45 पेजेस में हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने इस बुक को बहुत बेहतर बनाने की कोशिश की है और 20 तारीख को, 20 अक्टूबर को ये बुक AVAILABLE हो जाएगी मार्केट में। आ, जो मेजर सिटीज़ हैं वहाँ ऑफलाइन AVAILABLE होगी, जैसे लखनऊ है, इलाहाबाद है, बनारस है, गोरखपुर है, शायद मेरठ है, आगरा है, इन जगह ये ऑफलाइन AVAILABLE होगी और बाकी शहरों में ये ऑनलाइन AVAILABLE होगी फ्लिपकार्ट पर। तो दोस्तों आप 20 तारीख से इसे ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। मैं इसका लिंक जल्दी ही कल परसों एक और वीडियो बनाऊंगा, उसमें इसका लिंक शेयर कर दूंगा, क्योंकि फ्लिपकार्ट पर यह बुक लिस्ट होने वाली है आजकल में, और जैसे ही लिंक जनरेट हो जाएगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और ये कवर पेज आप अच्छे से पहचान लीजिए। GIC ENGLISH LECTURER की MEIN EXAM की बुक है ये, जो कि 19 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम होने वाला है। So thank you friends, thank you very much.